तो जानिए अपना रोज का राशिफल। हम जल्द लेकर के आ रहे हैं एक नया चैनल वायरल एस्ट्रोलॉजी।
वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और सभी लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
bollywood एक्ट्रेस कंगना रनौत, जिन्हें bollywood की क्वीन भी कहा जाता है, साथ ही साथ कभी-कभी उन्हें कंट्रोवर्सी क्वीन के नाम से भी पहचाना जाता है। वेल, अगर देखा जाए तो कुछ समय पहले ही कंगना रनौत ने फिल्म मणिकर्णिका में एक खास भूमिका निभाई थी। इस फिल्म में उनकी अदाकारी को काफी ज्यादा पसंद किया गया। वहीं अभी मणिकर्णिका को लेकर चर्चाओं में बनी हुई थी कंगना रनौत, लेकिन इससे पहले ही वो जयललिता पर बन रही बायोपिक को लेकर भी चर्चाओं में आ गई। दरअसल बताना चाहेंगे आप सभी को कि तमिलनाडु की पूर्व मुख्यमंत्री जयललिता पर बन रही बायोपिक में कंगना रनौत लीड रोल निभाने वाली हैं। वेल, हाल ही में कंगना ने बताया कि जब उन्होंने इस स्क्रिप्ट के बारे में तो सुना तो उन्हें लगा कि उनकी जिंदगी और जयललिता की जिंदगी में काफी समानताएं हैं, लेकिन उनकी कामयाबी जयललिता की कामयाबी से कहीं ज्यादा है। कंगना का कहना है कि वो अपनी बायोपिक में ही काम करती, लेकिन उन्हें जयललिता की बायोपिक ज्यादा अच्छी लगी। साथ ही साथ सबसे जरूरी बात आप सभी को बताना चाहेंगे कि कंगना रनौत इस बायोपिक के लिए लगभग 23 से 25 करोड़ फीस लेंगी। जी हाँ, खबरों की माने तो कंगना ने इस फिल्म के लिए 23 से 25 करोड़ रुपए की मांग की है और फिल्म प्रोड्यूसर ने उनकी मांग पूरी करने की सलाह भी मिलाई है। अगर ऐसा होता है तो कंगना रनौत अब तक bollywood में सबसे ज्यादा फीस लेने वाली अभिनेत्री होती हैं। वेल, अगर देखा जाए तो कंगना रनौत अक्सर ही किसी ना किसी विवाद पर अपना बयान देती हुई नजर आती हैं, जिसके चलते वो कंट्रोवर्सीज में भी फंसती हुई दिखाई देती हैं।